मैं पिछले कई महीनों से गुजरात में घूम रहा हूं, जन्ता से मिल रहा हूं, कई टाॉन हॉल किये, वकीलों से मिले, व्यापारियों से मिले, उद्योगपतियों से मिले, किसानों से मिले, आटो ड्राइवर से मिले कई लोगों से मिले सब कहते हैं जी गुजरात में इतना ज़्यादा भ्रष्टा चाहर है इतना ज़्यादा भ्रष्टा चाहर है आपको किसी भी सरकारी विभाग में काम कराना है तो आपको पैसे देने पड़ते हैं कोई भी काम बिना पैसे के नहीं होता है नीचे के लेवल पे भी प्रष्टा चार है उपर भी सरकार के उपर बड़े बड़े घोटालों के आरोप लगते रहे हैं इनके खिलाफ अगर कुछ बोलो तो ये डराने पहुंच जाते हैं, धमकाने पहुंच जाते हैं व्यापारियों को द्योगपतियों को रेड की धमकी देते हैं तुमारा धंदा बंद करा देंगे, तुमारा बिजनस बंद करा देंगे, रेड कर देंगे, बरबाद कर देंगे एक आम आदमी को इनके लोग पहुंच जाते हैं डराने के लिए अगर इनके खिलाफ कुछ बोलो तो तो चारो तरफ इतना ब्रष्टा चार है चारो तरफ इतनी गुंडा गर्दी और इतना डरा रखा है इन्होंने लोगों को